ओम सिरी गनेशा इनमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 जनवरी गुद्वार के रासी फल के बारे में कि इह दिन दोला राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहीगा तुलाराशी वालों के लिए बुद्दवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपकी आर्थिक इस्तिती काफी अनुकूल रहने वाली है आर्थिक लाव के लिए आज आपको अच्छे मोके प्राप्त हो सकते हैं वैवसाय से संबंदित या फिर बहर के कमपनियों से संबंदित कारों में आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभावना पाई जाती हैं दोस्तो आज बहर से कामगाज को लेकर भी आपके लिए कुछ यात्राइं हो सकती हैं जो आपके लिए अवश्य ही लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साती सात शिक्षा के छेत्र में भी आपको आज अनुकूल पहिणाम प्राप्त होंगे और उच्छ शिक्षा के लिए प्रयासरत लोगों को भी अच्छा लाब आज प्राप्त होगा आपके ग्यान में व्रद्धी होगी और वरिष्ट तथा गड़मानने लोगों द्वारा आपको अवश्य ही आज प्रसंसा प्राप्त होगी कामकाज के छेत्र में भी आज कुछ व्रद्धी करण किया जा सकता है जो आपके लिए अवश्य ही अच्छा साबित होगा दोस्तों पूरे परिवार में आज सभी लोग काफी जोस में दिखेंगे घर परिवार दोस्तो धन्यधान अचल संपत्ती प्राप्ती के लिहाज से आज के दिन का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है। उपलब्दियां प्रदान करेगा जै दोस्तों आपकी थोड़ी सी भी मेंत का आज आपको भरपूर फल प्राप्त होगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा जै दोस्तों इसलिए आज आप शमय का सद्यों प्योंकरें क्योंकि आज आपको अच्छा लाब इसलिए परिवारिक इस्तितियों को अनुकूल बनाने के लिए एक दूसरे का परश्पर संबंद होना बहुत जरूरी होता है। भाव रह सकता है क्योंकि आप जितनी मेहनत करेंगे आपको लगेगा कि आपको उतना परिणाम नहीं मिल रहा इसी कारण आप कुछ हद तक स्वैम को बदा हुआ महसूस कर सकते हैं दोस्तों साथी साथ गलत लोगों के संपर्क में तथा गलत संगती से दूर रहने का आज आर्थिक समस्याओं का आज आपको सामना करना पर सकता है मानसिक असांती के साथ साथ कारण व्यवसाय में भी आज व्यवधान उत्पन हो सकता है मन में घवराहट तता परिसानियों से कारण योजनाओं में बादाएं उत्पन हो सकती है अथे सावदानी रखना आपके लि आपके लिए आज कुछ परिसानिया उत्पन कर सकता है बच्चों पर जादा अनुशासन रखना उनके लिए परिसानिया खड़ी कर सकता है इसलिए अपने स्वभाब में आज आप थोड़ा लचीला पनलाएं पिता का सम्मान करें कुछ मतबेद उत्पन हो सकते हैं थोड़ा सापधान रहें दोस्तों साती साथ आज आज आप जल्दबाजी में कोई भी निवेस ना करें अगर आप सभी मुमकिन कोणों को परखेंगे नहीं तो आपको नुक्सान हो सकता है दोस्तों आज अचानक यत्राओं के करण आप आपा धापी और तनाव का शिकार हो सकते हैं उ कमंजस बैठाने में मुश्किल आज आसकती है थोड़ा साथ धन रहें दोस्तों बात कर लेते हैं अजब की लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों अगर आपके दमपत्ते जीवन की बात करें तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहन रहने वाला है जा दोस्तों प्रेम के मामलों के लिए आज का समय बहुती अति उत्तम रहेगा जा दोस्तों विवादों से आप दूर रहें किसी के कहने पर कोई कार्रें आप ना करें आपको अपने आप पर भरोसा रखना होगा अथे अपने आप पर भरोसा रखते हुए अपने प्रेमी प्रेमी का पर आप भरोसा रखें तथा एक दूसरे से प्यार में संगलन रहें क्योंकि आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो अपनी योजनाओं को आप किसी के सामने ज़्यादा जाहिर ना करें आपकी गुप्त योजनाएं आपके काम में ज़्यादा फाइदे देंगी जया दोस्तो इस समय कहीं से आज आपको अचानक लाब मिलने की भी उमीद है दोस्तो बस आपको अपने निर्ने को ही मननता दें पबलिक डीलिंग के कारों में आज आपको अवश्य ही फाइदा होगा जया दोस्तो वेवसाइक छित्र में धनलाव की आज इस्तिती रहेगी कारों आज आपके लिए सभी आसानी से सफल होंगे कारोबार विश्टार की आज आप योजनाएं बना सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर काफी लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ आपको पैसे के लेने देन में भी थोड़ी साफधानी रखनी होगी प्रॉपर्टी में निवेस आज आप कर सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर अवश्चे ही लाबदाइक सिद्ध होगा साथी साथ नोकरी पैसा वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है नोकरी से संबन्दित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी आज इनको अवश्चे ही प्रात हो सकती है जिस सेन का मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है ज्यां दोस्तों शारारिक से जादा मानसिक स्वास्त पर आज आपको अधिक जोर देने की जरुत है आपको अपने क्रोध पर आज नियंतन रखना होगा साथिसा दोस्तों अपने खानपान पर भी आज आप अधिक ध्यान दें क्योंकि आज आपको पेट से सम्बंदित कुछ समस्य उत्पन हो सकती हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साती साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात के लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तों आज आप इश्नान आदिश निर्वत्र होने के बाद अपनी श्रद्धा के अनुसार अपनी सामर्थ के अनुसार अन वस्त्र और पैसे का दान किछी जरुर्त मंद को भगवान श्री गनिशी ज सुनान करते हुए आवश्य करें जा दोस्तों ऐसा करने से भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे और आपके जीवन में जो भी परिशाने चल लए हैं समस्त परिशानियों का अंप करेंगे और आपको जल्द ही सुब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद